mumbai indians को रोकना अब काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि एक बार ये टीम जीत की पटरी पर आती है तो फिर उतरने का नाम नहीं लेती।
क्यों?
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
mumbai indians का ये इतिहास रहा है कि ये टीम स्टार्टिंग में कुछ मैच हारती है, लेकिन फिनिश ये पॉइंट टेबल की टॉप पे ख़त्म करती है।
बात तो सही है।
mumbai indians ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर इस ipl का पहला जीत अपने नाम किया।
शाबाश।
खैर मैच की बात करें तो ipl सीजन 17 का 20वां मैच वानखेड़े में खेला गया mumbai indians और दिल्ली कैपिटल्स के बीच, और दिल्ली कैपिटल्स ने टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया। mumbai indians ने पहले बैटिंग करते हुए 234 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया और ये ipl में फर्स्ट टाइम देखा गया कि 234 रनों का विशाल स्कोर में कोई भी बैट्समैन का 50 प्लस स्कोर नहीं है।
असंभव, असंभव।
mumbai indians की तरफ से रोहित शर्मा ने 49 रन की शानदार पारी खेला और लास्ट में रोमारियो शेफर्ड ने 10 गेंद पर उनचालीस रन बनाकर अच्छी पोजीशन में खड़ा किया। इस टारगेट का पीछा करते हुए दिल्ली कैपिटल्स 205 रन तक ही पहुंच पाया और mumbai indians से 29 रन से हार का सामना करना पड़ा।
अब आए ना लाइन पे।
mumbai indians की यह पहली जीत है और उम्मीद है कि mumbai indians वही पुरानी अंदाज में अब क्रिकेट खेलेगी जो सालों से खेलते आ रही है। इस मैच में hardik pandya का बेहतरीन कैप्टनसी देखने को मिला कि कब कहां बॉलर का यूज करना है ये hardik pandya को भली भांति पता था और वो जहां फंसते थे तो रोहित शर्मा से जरूर राय लेते थे। तो आप सबको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं रॉकी राजपूत मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।